नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 30 मार्च बुधवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की ग्यारह बड़ी खबरें। पांच राज्यों में चुनाव खत्म होने के साथ ही एक बार फिर महंगाई का दौर शुरू हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड ऑयल के दाम कम होने के बावजूद केंद्र सरकार लगातार तेल के दामों में इजाफा कर रही है। बुधवार को पेट्रोल अट्ठासी और डीजल बयासी पैसे महंगा हुआ। इसके बाद जयपुर में एक लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़कर एक सौ तेरह रुपए बीस पैसे पर पहुंच गई। डीजल प्रति लीटर की कीमत बढ़कर छियानवे रुपए तिरालीस पैसे बढ़ गई है। ऐसे में मार्च महीने के नौ दिन में आठ बार बड़ी कीमतों के बाद पेट्रोल छह रुपए आठ पैसे और डीजल पांच रुपए इकसठ पैसे महंगा हो चुका है। आज राजस्थान का स्थापना दिवस है। राजस्थान के स्थापना दिवस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी है। उन्होंने सभी प्रदेशवासियों को राजस्थान दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। ये दिवस हम सबके लिए महान गौरव का क्षण है। ये राजस्थान की वीरता, त्याग, विरासत और संस्कृति का उत्सव है। इस दिवस पर मैं प्रदेशवासियों के सुख समृद्धि, उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूँ। हमारी सरकार हर कदम पर आपके साथ है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी राजस्थान के स्थापना दिवस पर शुभकामनाएं दी है। मोदी ने अपने संदेश में कहा कि शौर्य, स्वाभिमान और बलिदान की ऐतिहासिक धरती राजस्थान के समस्त निवासियों को राजस्थान दिवस की कोटि-कोटि शुभकामनाएं। राजस्थान रोडवेज कर्मियों के लिए खुशखबरी है। एक अप्रैल से सातवां वेतनमान का लाभ तेरह हजार से ज्यादा रोडवेज कर्मचारियों को मिलेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा बजट 2022-23 में रोडवेज कर्मियों को सातवें वेतनमान के लाभ की घोषणा की थी। इस क्रम में राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक संदीप वर्मा ने आज राजस्थान रोडवेज के कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए राजस्थान सिविल सेवा नियम 2017 के अंतर्गत पुनरीक्षित वेतनमान एक अप्रैल से देने के आदेश जारी किए। राजस्थान रोडवेज मुख्यालय से आज जारी आदेशानुसार कर्मचारियों और अधिकारियों के आदेश सिविल सेवा पुनर्रक्षित वेतन नियम 2017 के अंतर्गत पुनर्रक्षित वेतनमान एक अप्रैल से दिया जाना है। आईएएस टीना डाबी और प्रदीप गवांडे अपने रिलेशनशिप का खुलासा करने के बाद दोनों अब सार्वजनिक जगहों पर एक साथ स्पॉट भी हो रहे हैं। मंगलवार शाम दोनों जयपुर के हवा महल में आयोजित फैशन शो देखने एक साथ पहुंचे। प्रदीप गवांडे पहले टीना को छोड़ने आए और उसके बाद लेने भी आए। आईएएस टीना डाबी दूसरी शादी की बात सामने आने के बाद अब एक बार फिर से सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। शादी का रिसेप्शन 22 अप्रैल को जयपुर के एक होटल में होगा। इसका कार्ड भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। कोटा के मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व को लेकर नई दिल्ली से बड़ी खबर आई है। मुकुंदरा में अप्रैल के प्रारंभ में बाघ छोड़ा जाएगा। माह के अंत तक यहां जंगल सफारी भी प्रारंभ हो जाएगी। बूंदी के रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व का नोटिफिकेशन भी अगले माह जारी हो सकता है। स्पीकर ओम बिरला ने मंगलवार को संसद भवन स्थित अपने कक्ष में केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव, सांसद ओम माथुर और दिया कुमारी की मौजूदगी में केंद्र और राज्य के अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में अधिकारियों ने बताया कि मुकुंदरा में बाघ छोड़ने के लिए एनटीसीए की अनुमति मिल गई है।
सीकर में बैंक कर्मचारी पर धोखाधड़ी करने का मामला सामने आया है। खाता धारक से फर्जी साइन करवाकर दो लाख रुपए अकाउंट से निकालने का आरोप लगाया गया है। खाता धारक ने बैंक में जाकर पता लगाया, तब रुपए निकालने की बात सामने आई। बैंक कर्मचारी ने उसे रुपए वापस लौटाने की बात कही, मगर बार बार टालता रहा और आखिर में फोन को बंद कर दिया। सीकर की कोतवाली थाने में बैंक कर्मचारी महेश कुमार बाजिया के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है। राजस्व मंडल में सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 में अस्थायी रूप से चयनित और अब तक वंचित कैंडिडेट को दस्तावेज सत्यापन का आज व कल एक और मौका मिला है। अब तक ग्यारह में से दस हज़ार एक सौ छियासठ ने दस्तावेजों के सत्यापन स्क्रीनिंग में भाग लिया, जबकि ग्यारह सौ तिहत्तर अनुपस्थित रहे। राजस्व मंडल के निबंधक डॉक्टर मोहनलाल यादव ने बताया कि आरएएस परीक्षा अथवा अपरिहार्य कारणों से तय कार्यक्रम के दौरान दस्तावेज सत्यापन कराने से वंचित रहे अभ्यर्थियों को 30 व 31 मार्च को दस्तावेज सत्यापन का अंतिम अवसर दिया गया है। डूंगरपुर जिले के हथाई और सत्तू के राशन डीलर का गेहूं के गबन का मामला सामने आया है। डूंगरपुर जिला रसद अधिकारी की रिपोर्ट पर दोवड़ा थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। विभाग के भौतिक सत्यापन में दोनों राशन डीलर्स दो सौ क्विंटल तिरानवे किलो सरकारी गेहूं का गबन किया है। दोवड़ा थाना अधिकारी कमलेश चौधरी ने बताया कि डूंगरपुर डीएसओ रामचंद्र सेरावत ने सत्तू व हथाई राशन डीलर के खिलाफ गबन का मामला दर्ज करवाया है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। Oil and natural gas corporation limited ने जूनियर कंसल्टेंट और एसोसिएशन कंसल्टेंट के 36 पदों पर भर्ती निकाली है। इसके लिए पैंसठ साल तक की उम्र के उम्मीदवार 30 मार्च तक ओएनजीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने वाले उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के साथ इंटरव्यू के आधार पर होगा। बाड़मेर जिले में लूनी नदी की तलहटी पर बसे तिलवाड़ा मेले में अलग ही रंग और रंगत है। राज्य में ये एकमात्र मेला है जहां करीब 2000 घोड़े एक साथ आए हुए हैं। कठियावाड़ी, मालानी, सिंधी नस्ल के घोड़े एक से बढ़कर एक और इनके व्यापारी भी महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब, दिल्ली और अन्य राज्यों से पहुंच चुके हैं। मेला पूरे रंग में रंगा है। यहाँ शाम को हो रही घुड़दौड़ में सौ सौ घोड़े एक साथ दौड़ते हैं तो लगता है कि किसी फिल्म का दृश्य है जिसको अब तक पर्दे पर ही देखा है। बाड़मेर के पूर्व सांसद और वर्तमान में राजस्थान सैनिक सलाहकार समिति के अध्यक्ष राज्य मंत्री मानवेंद्र सिंह ने मंगलवार को पाकिस्तान के बलूचिस्तान पहुंचकर हिंगलाज माता के दर्शन किए। इससे पहले पाकिस्तान पहुंचने के बाद मानवेंद्र सिंह ने गुरु नानक देव स्थान में महाराजा रणजीत सिंह की समाधि पर पहुंचकर आशीर्वाद लिया। सिंह ने नानकाना साहब का सरोपा भेंट कर आशीर्वाद लिया। बलूचिस्तान में हिंगलाज दर्शन करने के साथ ही मानवेंद्र सिंह ने वहां विधिवत पूजा अर्चना की और अपने साथ ले गई देवी प्रतिमाएं मंदिर प्रबंधन को सौंपी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।